नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि और बुधवार का दिन है। आज चैत्र नवरात्र का दूसरा दिन है। आज सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होकर कल की सुबह सात बजकर अट्ठारह मिनट तक प्रीति योग रहेगा। साथ ही आज देर रात तीन बजकर पाँच मिनट तक भरणी नक्षत्र रहेगा। आज चैत्र नवरात्र का दूसरा दिन है। इसके अलावा आज भगवान झूलेलाल की जयंती भी मनाई जाएगी। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर business शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिषीय गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 14 अप्रैल की रात एक बजकर पैंतीस मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग देर रात तीन बजकर छः मिनट से कल सुबह पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के shubh muhurat यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 11 अप्रैल की सुबह 6 बजे से दोपहर दो बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। नया business शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट से दोपहर दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 11 अप्रैल की सुबह आठ बजकर चालीस मिनट से सुबह नौ बजकर बयालीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 12 अप्रैल की दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर छत्तीस मिनट से देर रात एक बजकर दो मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त देर रात तीन बजकर उन्नीस मिनट से अगली सुबह छह बजे तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 12 अप्रैल की दोपहर एक बजकर बारह मिनट से शाम छः बजकर सैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर छः मिनट से रात बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 13 अप्रैल की सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से सुबह नौ बजकर चौंतीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर चार मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब यह अशुभ समय 12 अप्रैल की रात आठ बजकर दस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन वृष, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक। मुंबई दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से दोपहर दो बजकर तेरह मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट तक। लखनऊ दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट तक। भोपाल दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट से दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट तक। कोलकाता दोपहर पहले ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर एक बजकर बारह मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है? तो आज वो शुभ दिशा है ईस्ट यानी कि पूरब।
और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज जो भी काम शुरू करेंगे वो समय पर पूरा हो जाएगा। आज नई योजनाएं बनाने के लिए समय अनुकूल है। आपको अपनी मेहनत और प्रयास के सार्थक परिणाम मिलेंगे। राजनीति से जुड़े लोगों को कोई विशेष उपलब्धि मिलने की उम्मीद है। वित्तीय स्थिति में भी सुधार आएगा। मां ब्रह्मचारिणी को मीठे का भोग लगाएं, सेहत अच्छी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है आठ। वृष राशि वालों, आज आपका दिन बेहतरीन रहने वाला है। आज व्यवसाय के वर्तमान गतिविधियों में सुधार आएगा। कोई नया अनुबंध मिलने की संभावना है। निवेश करने की सोच रहे हैं तो तुरंत अमल करें। परिवार वालों के साथ किसी धार्मिक कार्य में शामिल हो सकते हैं, जिससे आपको अच्छा फील होगा। मां दुर्गा को इलायची अर्पित करें, जीवन में खुशियों की प्राप्ति होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है सेवन। मिथुन राशि वालों, आज आपका मन नई उमंगों से भरा रहेगा। आपको ईमानदार लोगों के साथ मेल जोल बढ़ाने की जरूरत है। आज कार्यक्षेत्र में अपना तथा कर्मचारियों के बीच तालमेल बनाकर रखेंगे। व्यवसाय से संबंधित कार्यों के लिए समय अनुकूल है। सरकारी नौकरी करने वाले लोगों के लिए जल्दी ही प्रमोशन के योग बन रहे हैं। आज आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहने वाला है। मां दुर्गा की आरती करें, सेहत पहले से बेहतर बनी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन मिलीजुली प्रतिक्रिया देने वाला है। अगर आप लेखक हैं तो आज के दिन आप किसी नई रचना की शुरुआत करेंगे। आज अपनी ऊर्जा को एकत्रित करके दोबारा से नई नीतियां बनाने की जरूरत है। अपनी योजनाओं को कार्यरूप देने के लिए भी उचित दिन है। पैतृक संपत्ति संबंधी मामला हल करने में किसी वरिष्ठ सदस्य का मार्गदर्शन मिलेगा। मां ब्रह्मचारिणी को लाल चुनरी चढ़ाएं, जीवन में चल रही परेशानियां खत्म होंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो। सिंह राशि वालों, आज आर्थिक तौर पर आपकी स्थिति मजबूत रहेगी। आज सभी काम सुचारू रूप से चलते जाएंगे, परंतु सहयोगियों को उनके काम में ज्यादा टोका-टाकी करना और अनुशासन बनाए रखना उनकी कार्यक्षमता को प्रभावित कर सकता है। आज ऑफिस के कार्यभार से कुछ राहत मिलेगी। किसी रिश्तेदार से आपकी फोन पर बात होगी। पारिवारिक रिश्तों में मजबूती आएगी। मां ब्रह्मचारिणी का नाम लेकर नए कार्य की शुरुआत करें, सफलता मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है आठ।
कन्या राशि वालों, आज आपका दिन खुशियां लेकर आया है। आज व्यक्तिगत व्यस्तताओं की वजह से कार्य क्षेत्र पर आपकी उपस्थिति कुछ कम हो सकती है, लेकिन सभी कार्य सुचारू रूप से बनते नजर आएंगे। आज नौकरी कर रहे लोगों को प्रमोशन संबंधी कोई खुशखबरी मिल सकती है। स्टूडेंट्स का आज पढ़ाई में मन लगेगा। मां ब्रह्मचारिणी का ध्यान करें, रुका हुआ पैसा आपको वापस मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार। तुला राशि वालों, आज आपका दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज घर में त्योहार संबंधी गतिविधियों की योजनाएं बनेंगी। अगर किसी महत्वपूर्ण कार्य पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो तुरंत निर्णय लीजिए। घर में भी साज सज्जा संबंधी किसी बदलाव पर योजना बन सकती है। कोई धार्मिक कार्य भी संपन्न होगा। बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। मां ब्रह्मचारिणी के सामने कपूर जलाइए। परिवार के लोग आपकी बातों से सहमत रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है सिक्स। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज आय की स्थिति मध्यम रहने की वजह से बजट का ध्यान जरूर रखेंगे। अनावश्यक खर्चों पर रोक लगाएं। भाइयों के साथ रिश्ते मधुर बनाकर रखने के लिए आपको प्रयास करना होगा। आज किसी दोस्त के साथ कहीं घूमने जाने का प्लान बनाएंगे। आज आपको तली भुनी चीजें खाने से बचना चाहिए और सेहत का ध्यान रखना चाहिए। मां दुर्गा को लौंग अर्पित करें, आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है एक। धनु राशि वालों, आज आपका दिन पहले से ज्यादा फायदा दिलाने वाला रहेगा। आज कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने का अनुकूल समय है। साथ ही परिजनों का सहयोग आपके निर्णय लेने में मदद कर सकता है। सराहनीय कार्य की वजह से आपको विशेष सम्मान भी मिल सकता है। इस राशि के युवा अपने भविष्य को लेकर सजग रहेंगे। किसी रिश्तेदार से चल रही अनबन आज खत्म हो जाएगी। मां दुर्गा के सामने घी का दीपक जलाइए, कारोबार में बरकत होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है दो। मकर राशि वालों, आज आपका दिन बेहतर रहेगा। आज आपकी मेहनत और योग्यता के अनुसार के अनुकूल परिणाम सामने आने वाले हैं। पिछले समय से चल रही किसी समस्या का निवारण होने से आप खुद को रिलैक्स महसूस करेंगे। इस समय कई प्रकार की लाभदायक और सुकून भरी परिस्थितियां बनी रहेंगी। ऑफिस के किसी सहकर्मी के साथ आपकी दोस्ती होगी जो लंबे समय तक चलेगी। लवमेट के लिए आज का दिन खुशियों भरा रहने वाला है। मां दुर्गा के सामने माथा टेकें, रिश्तों में मिठास बनी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है पांच। कुंभ राशि वालों, आज पूरा दिन खुद को तरोताजा महसूस करेंगे।
आज परिवार संबंधी किसी समस्या का समाधान मिलने से सुकून और शांति का वातावरण बनेगा। सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होने के आसार नजर आ रहे हैं। परिवार के साथ किसी धार्मिक गतिविधि में भी शांतिपूर्ण समय बीतेगा। बच्चों को घर के किसी प्रभावशाली व्यक्ति का सहयोग मिलेगा। मां ब्रह्मचारिणी के आगे हाथ जोड़ें, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है सिक्स। मीन राशि वालों, आज अकारण शुरू हुई समस्याएं माता की कृपा से पूरी तरह समाप्त हो जाएंगी। आज सूझबूझ और विवेक से काम करने से हर बाजी आपके पक्ष में रहेगी। परिवारजनों तथा मित्रों के साथ भी बेहतरीन समय बिताने का मौका मिलेगा। व्यायाम करने से स्वास्थ्य संबंधित परेशानी खत्म होगी। मां दुर्गा को नारियल चढ़ाएं, उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज किसी पौधे में पानी दें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक दूसरे के हाथ पर कलावा बांधें। रक्षा करंड कलावा। येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वां प्रतिबध्नामि रक्षे मा चल मा चल। तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। लेकिन ये कलावा सात साल भर नहीं बांधना है। देखो कलावे के बारे में ये जो बांधते हैं ना आप रक्षाकरंड, इसकी validity, legal validity, spiritual validity, whatsoever you may call it, जो भी चाहे इसे कॉल कर लें, इसकी आध्यात्मिक चैतन्य तीन दिन का होता है। प्लीज काइंडली बी हाइजीनिक। और सबसे बड़ी बात है, शास्त्र कहता है जिसको आप मंत्राभिषिक्त करके कि ये न बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वां प्रतिबध्नामि रक्षे माचल माचल, ऐसा कह के ग्रहण करते हैं, उसकी अवधि केवल तीन दिन होती है। तीन दिन के बाद उसे हटा देना चाहिए। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों आज हम माता पिता का सम्मान बनाकर रखेंगे और उनके मार्गदर्शन और सलाह पर अमल करेंगे। moolank दो, आज कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में बिताने से सुकून मिलेगा। moolank तीन, आज कोई पारिवारिक किसी पारिवारिक समस्या का समाधान मिलने से सुकून और शांति भरा वातावरण रहेगा। moolank चार, आज आपकी प्रतिभा और व्यक्तित्व की लोग सराहना करेंगे। moolank पांच, आज मानसिक सुकून बनाए रखने के लिए कुछ समय एकांत में बिताएंगे। moolank छह, आपके स्वभाव में बदलाव होगा। आज घर की खुशियों में ही अपनी खुशी महसूस करेंगे।
moolank सात, आज कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। moolank आठ, व्यस्तता के बावजूद कुछ समय खुद के लिए भी जरूर निकालेंगे। moolank नौ, आज कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार अवश्य कर लें। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। नवरात्र के दूसरे दिन वास्तुशास्त्र में हम बात करेंगे अखंड ज्योति और पूजा सामग्री के बारे में। नवरात्र के दौरान अधिकतर लोग अखंड ज्योति की स्थापना करते हैं और इसकी स्थापना के लिए वास्तुशास्त्र का खास ध्यान रखना पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अखंड ज्योति की स्थापना के लिए आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्व दिशा का चुनाव करना सबसे अच्छा माना जाता है। अब देखो, इसका मतलब ये नहीं है कि ये आपका घर है, नॉर्थ ईस्ट में आपने पूजा रखी हो दक्षिण पूर्व में जाइए, नहीं, जो नॉर्थ ईस्ट का कोना है उसका भी तो अपना एक दक्षिण पूर्व कोना है। हर घर का, हर कमरे का एक उत्तर पूर्व है, एक दक्षिण पूर्व है, एक नॉर्थ वेस्ट है, एक साउथ ईस्ट, मतलब हर कमरे का। तो उस जगह का जो साउथ ईस्ट कॉर्नर है, आपके घर के नॉर्थ ईस्ट हिस्से में जहां आप पूजा कर रहे हैं, उस हिस्से का जो दक्षिण पूर्व कोना है वहां पर अग्नि जलानी चाहिए। इस दिशा में अखंड ज्योति की स्थापना करने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है और शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है। इसके अलावा पूजा संबंधी सभी सामग्री को पूजा कक्ष के दक्षिण पूर्व हिस्से में रखना चाहिए। देवी मां को प्रसन्न करने के लिए पूजा की साम-, सारी सामग्री इसी दिशा में रखना उचित है। वास्तुशास्त्र में ऐसी चर्चा अखंड ज्योति और पूजा सामग्री के बारे में। उम्मीद है कि आप भी इस vastu टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज चैत्र शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि और बुधवार का दिन है। द्वितीया तिथि आज शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। आज चैत्र नवरात्र का दूसरा दिन है। चैत्र नवरात्र का हर दिन माँ दुर्गा के विभिन्न नौ रूपों में से किसी न किसी एक रूप में से संबंध रखता है। आज चैत्र नवरात्र के दूसरे दिन का संबंध माँ दुर्गा के दूसरे स्वरूप ब्रह्मचारिणी से है। आज माँ दुर्गा के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा की जाएगी। यहाँ ब्रह्म शब्द का अर्थ तपस्या से है और ब्रह्मचारिणी का अर्थ है तप का आचरण करने वाली। माँ दुर्गा का यह स्वरूप अनंत फल देने वाला है। कहते हैं आप जो भी, आज जो भी व्यक्ति माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा करता है वो जीवन के किसी भी क्षेत्र में जीतने की शक्ति हासिल कर लेता है।
इससे व्यक्ति के अंदर संयम, धैर्य और परिश्रम करने के लिए मनोबल की भी बढ़ोतरी होती है। अगर आप भी किसी कार्य में अपनी जीत सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज आपको माता ब्रह्मचारिणी के इस मंत्र का जप जरूर करना चाहिए। देवी ब्रह्मचारिणी का मंत्र इस प्रकार है: ओम ऐं ह्रीं क्लीं ब्रह्मचारिण्यै नमः। ओम ऐं ह्रीं क्लीं ब्रह्मचारिण्यै नमः। आज आपको इस मंत्र का कम से कम एक माला यानी 108 बार जप करना चाहिए। इससे विभिन्न कार्यों में आपकी जीत सुनिश्चित होगी। साथ ही आज माता को शक्कर और पंचामृत का भोग लगाने से व्यक्ति को लंबी आयु का वरदान मिलता है। बता दूं कि सफेद वस्त्र धारण किए हुए मां ब्रह्मचारिणी के दो हाथों में दाहिने हाथ में जपमाला है, जप ले जप करने वाली माला, और बाएं हाथ में कमंडल है। इनकी पूजा से व्यक्ति के अंदर जप तप की शक्ति बढ़ती है। मां ब्रह्मचारिणी अपने भक्तों को संदेश देती हैं कि परिश्रम से ही सफलता प्राप्त की जा सकती है। There is no shortcut in the life. कहते हैं नारद जी के उपदेश से मां ब्रह्मचारिणी ने भगवान शंकर को प्रसन्न करने के लिए कठिन तपस्या की थी, इसलिए इन्हें तपश्चारिणी भी कहा जाता है। मां ब्रह्मचारिणी कई हजार वर्षों तक जमीन पर गिरे बेलपत्तों को खाकर भगवान शंकर की आराधना करती रहीं और बाद में उन्होंने पत्तों को खाना भी छोड़ दिया, जिससे उनका एक नाम अपर्णा भी पड़ा। लिहाजा देवी मां हमें हर स्थिति में परिश्रम करने की और कभी भी हार न मानने की प्रेरणा देती हैं। शास्त्रों के अनुसार नवरात्र में प्रत्येक 9 दिनों के दौरान देवी मां को कुछ न कुछ भेंट करने का विधान है। कल हमने आपको बताया था कि नवरात्र के पहले दिन देवी मां को शरीर में लेपन के तौर पर लगाने के लिए चंदन और केश धोने के लिए त्रिफला चढ़ाना चाहिए। त्रिफला में आंवला, हर और बहेड़ा डाला जाता है। वहीं आज यानी नवरात्र के दूसरे दिन केशों को ठीक रखने, केशों को ठीक स्थान पर रखने के लिए माता को रेशम की पट्टी देनी चाहिए। जो लोग कल की भेंट देवी माँ को न दे पाए हों, वो कल और आज दोनों दिन की भेंट आज देवी माँ को दे दें। आज चैत्र नवरात्र के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना करके आप कैसे अपने जीवन में जीत हासिल कर सकते हैं, अपने ज्ञान में बढ़ोतरी कर सकते हैं, अपने बच्चों के भविष्य को संवार सकते हैं, आज के दिन हम इन सब की चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की।
आज सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होकर कल सुबह सात बजकर अट्ठारह मिनट तक प्रीति योग रहेगा। प्रीति शब्द का अर्थ है प्रेम। अगर आपका कोई अपना आपसे रूठ गया हो, आपको किसी के साथ समझौता करना हो या आपके मनपसंद विवाह में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है, या फिर आपको किसी के साथ अपने प्रेम का रिश्ता आगे बढ़ाना हो तो प्रीति योग बहुत ही अच्छा है। साथ ही आज देर रात तीन बजकर पाँच मिनट तक भरणी नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से दूसरा भरणी नक्षत्र को माना जाता है। भरणी का अर्थ होता है भरण पोषण करना। भरणी नक्षत्र के स्वामी शुक्राचार्य हैं और इसकी राशि मेष है। इसके अलावा भरणी नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह त्रिकोण आकृति को माना जाता है। बता दूं कि भरणी नक्षत्र के प्रबल प्रभाव में आने वाले जातक सच बोलने वाले, धार्मिक कार्यों के प्रति रुचि रखने वाले, उत्तम विचारों के धनी, साहसी, प्रेरणादायक प्रेरणादायक और रचनात्मक क्षेत्रों में सफल, चित्रकारी और फोटोग्राफी में अभिरुचि दिखाने वाले होते हैं। साथ ही ये लोग कठिन से कठिन कार्य करने से भी नहीं घबराते और अपनी इन्हीं विशेषताओं के कारण भरणी नक्षत्र के जातक अपने जीवन में कई बार विफल होने के बाद भी हार नहीं मानते और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयास करते रहते हैं और अंततः अपना लक्ष्य प्राप्त करने में सफल भी होते हैं। वनस्पतियों में भरणी नक्षत्र का संबंध आंवले के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म भरणी नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को भरणी नक्षत्र के दौरान आंवले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और संभव हो तो आंवले का पेड़ भी लगाना चाहिए। साथ ही इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान आप किसी भी रूप में आंवले के पेड़, उसके फल या उससे जुड़ी किसी भी अन्य चीज़ को नुकसान न पहुंचाएं और आंवले से बनी किसी भी चीज़ का सेवन न करें। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इसके अलावा आज दोपहर पहले ग्यारह बजकर दस मिनट पर मंगल पूरा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश करेंगे और 27 अप्रैल की शाम चार बजकर ग्यारह मिनट तक पूरा भाद्रपद नक्षत्र में ही गोचर करते रहेंगे। उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल के पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में गोचर के प्रभाव से बाजार में अलसी, नारियल और सुपारी के भाव बढ़ने की संभावना है। साथ ही आज चैत्र शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को भगवान झूलेलाल जी की जयंती भी मनाई जा रही है। आज सिंधी समुदाय के लोग भगवान झूलेलाल जी का जन्मोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। इस दिन को चैती चांद और सिंधी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। आज के दिन सिंधी समुदाय के लोग बहरोना नामक एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, जिसमें पैरों में घुंघरू बांधकर लोक नृत्य किया जाता है।
और झूलेलाल जी के गीत गाए जाते हैं। नाच गाने के बाद शाम को दिए जलाकर नदी में प्रवाहित किए जाते हैं। नदी में दिए जलाने की इस परंपरा को ओखी कहा जाता है। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले प्रीतियोग, भरणी नक्षत्र और भगवान झूलेलाल की जयंती के बारे में। और अब बात करेंगे आज नवरात्रि के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी के निमित्त किए जाने वाले उपायों की। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा बहुत ही मेधावी, होनहार, इंटेलिजेंट और कार्यकुशल हो, तो आज आपको थोड़ी सी ब्राह्मी बूटी लेकर उस पर 108 बार ये मंत्र पढ़ना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये मंत्र पढ़ने के बाद उस ब्राह्मी को अपने बच्चे को खिला दें और आज से 7 दिन तक लगातार ऐसा करें। आज के दिन ये उपाय करने से आपका बच्चा बहुत ही मेधावी हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी संतान बहुत जल्दी तरक्की के शिखर पर पहुंच जाए, तो आज 7 दालों का चूरा बनाकर उन पर इस मंत्र का 1100 बार जप करें। मंत्र है या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसके बाद बच्चे के हाथ से स्पर्श कराकर किसी पेड़ की जड़ में रखें या चिड़िया को खिलाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपके संतान की तरक्की अवश्य होगी। अगर आपने किसी से कर्ज ले रखा है और बहुत कोशिशों के बाद भी वो नहीं उतर रहा है, तो आज माता की पूजा के समय 1.25 किलो साबुत लाल मसूर लाल कपड़े में बांधकर अपने सामने रख दें और फिर घी का दीपक जलाकर माता के इस मंत्र का 108 बार जप करें। दधानाम कर्म पद्माभ्याम अक्षमाला कमंडलुम देवी प्रसीदतु मयि ब्रह्मचारिणी अत्युत्तमा। पूजा समाप्त होने के पश्चात मसूर को अपने ऊपर से 7 बार उतारकर किसी भी सफाई कर्मचारी को दान में दे दें। आज के दिन ऐसा करने से आपको कर्ज से छुटकारा मिलेगा। अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन में परस्पर प्रेम और सहयोग बनाए रखना चाहते हैं, तो लाल या काले गुंजा के 5 दाने लेकर उसे एक मिट्टी के बर्तन अथवा मिट्टी के दिए में शहद भरकर उसमें डुबोकर सुरक्षित रख दें। ध्यान रहे कि जो भी यह उपाय कर रहा है वो अपने जीवन साथी का नाम अवश्य ही लेता रहे। इस उपाय को अपने जीवन साथी या किसी को भी किसी से शेयर ना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम और सहयोग बना रहेगा। यदि आपके घर में धन की कमी रहती है, कमाई के बाद भी पर्याप्त धन नहीं बचता, तो आज स्नान आदि के बाद एक साबुत फिटकरी का टुकड़ा जो कम से कम 50 ग्राम का हो, काले कपड़े में सिलकर घर या ऑफिस के मुख्य द्वार पर टांग दें। अगर फिटकरी टांगना संभव न हो तो फिटकरी को घर में ही काले कपड़े में लपेट कर रख दें। आज के दिन ऐसा करने से आप बैंक बैलेंस बढ़ाने में सफल होंगे।
अगर आप अपने करियर में तरक्की करना चाहते हैं तो आज थोड़ा सा कच्चा सूत लेकर उसे केसर से रंग लें। इस रंगे हुए सूत को अपने व्यापार स्थल में बांध लें और नौकरी करने वाले इसे अपनी अलमारी, दराज, मेज कहीं भी रख सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आपके करियर में तरक्की होगी। अगर आप अपना मनोबल बढ़ाना चाहते हैं, अपनी ऊर्जा में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, तो आज आपको मां ब्रह्मचारिणी के चरणों में तीन मुखी रुद्राक्ष रखकर उसकी विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए और उसे धारण करना चाहिए। आज के दिन ये उपाय करने से आपके मनोबल में बढ़ोतरी होगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों को उत्तम विद्या की प्राप्ति हो तो आज आपको चमेली या किसी अन्य सफेद फूल के साथ ही छह लौंग और एक कपूर लेकर देवी माँ के सामने आहुति देनी चाहिए और आहुति देते समय इस मंत्र का जप करना चाहिए। मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चों को उत्तम विद्या की प्राप्ति होगी। अगर आप जीवन के किसी क्षेत्र में सफलता हासिल करना चाहते हैं, अपने करियर में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आज आपको देवी ब्रह्मचारिणी के मंत्र का ग्यारह बार जप करना चाहिए। देवी का मंत्र है, दधानाम कर पद्माभ्याम अक्षमाला कमंडलुम देवी प्रसीदतु मयि ब्रह्मचारिणी अत्युत्तमा। इस प्रकार जप के बाद देवी माँ को पुष्पांजलि अर्पित करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको जीवन भर के जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। अगर आप अपने ज्ञान में बढ़ोतरी करना चाहते हैं और अपनी उथल-पुथल भरी जिंदगी में थोड़ी सी शांति पाना चाहते हैं तो आज आपको माँ ब्रह्मचारिणी के स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। देवी माँ का स्तोत्र इस प्रकार है, तपश्चारिणी त्वं ही तापत्रय निवारिणी ब्रह्मरूप धरा ब्रह्मचारिणी प्रणमाम्यहम। शंकर प्रिया त्वं ही भुक्ति मुक्तिदायिनी शांतिदा ज्ञानदा ब्रह्मचारिणी प्रणमाम्यहम। आज के दिन ऐसा कहने से आपके ज्ञान में बढ़ोतरी होगी। अगर आपकी कुंडली में मांगलिक समस्या है और उसके चलते आपको अपने लिए शादी का कोई अच्छा रिश्ता नहीं मिल पा रहा है, तो आपको आज नवरात्रि के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी का आशीर्वाद पाकर सिद्ध किया हुआ मंगल यंत्र धारण करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके जन्मपत्रिका से मांगलिक समस्या अवश्य दूर होगी। अगर आप अपने सुख सौभाग्य में वृद्धि करना चाहते हैं, साथ ही जीवन साथी के साथ रिश्तों को बेहतर बनाए रखना चाहते हैं, तो आज आपको भगवान शिव और माता गौरी की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। साथ ही इस मंत्र का 21 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम शं शंकराय भवोद्भवाय शं ओम नमः।
आज के दिन ऐसा करने से आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि होगी। तो ये सारी चर्चा थी आज चैत्र नवरात्र के दूसरे दिन के बारे में। आज के दिन माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना करके आप कैसे अपने जीवन में जीत हासिल कर सकते हैं, अपने ज्ञान में बढ़ोतरी कर सकते हैं, अपने बच्चों के भविष्य को संवार सकते हैं और मंगल संबंधी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। आज के दिन हमने इन सब की चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का पूरा पूरा लाभ जरूर उठाएंगे। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं माँ नैना देवी मंदिर के दर्शन। माँ का ये धाम हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में है। ये पवित्र मंदिर भी इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। मान्यता है कि इस स्थान पर माता सती के नेत्र गिरे थे। यहाँ पर माँ नैना देवी के साथ ही काली माता और भगवान गणेश की प्रतिमा भी विराजमान है। मंदिर के पास ही एक गुफा भी है जिसे नैना देवी गुफा के नाम से जाना जाता है। नवरात्रों में भक्त दूर दूर से माँ के द्वार पर शीश दबाने आते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए माँ नैना देवी के पवित्र दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। शरीर के किसी भी अंग में फड़कन एक प्राकृतिक घटना है जो अचानक होती है और हमें भविष्य का कोई संदेश दे जाती है। सामुद्रिक शास्त्र के महत्वपूर्ण भाग अंग शास्त्र में आज हम बात करेंगे भौहों के ऊपरी हिस्से माथे पर फड़कने के बारे में। माथे का फड़कना मनुष्य के लिए एक अच्छा सूचक होता है। अगर किसी भी व्यक्ति के माथे में हलचल हो रही है तो ये उनके लिए अच्छा संदेश है। उस व्यक्ति को भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, जल्द ही किसी भूमि का लाभ मिल सकता है या कोई जमीन विवाद सुलझ सकता है। वहीं अगर कनपटी के पास फड़कन हो तो उस व्यक्ति को धन लाभ होना निश्चित है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा भौहों के ऊपरी हिस्से माथे की फड़कने के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 10 अप्रैल चैत्र शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है। द्वितीया तिथि में बैगन नहीं खाया जाता। द्वितीया तिथि आज शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद तृतीया तिथि लग जाएगी जो कि कल दोपहर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगी। तृतीया तिथि में परवल की सब्जी या उससे बनी कोई अन्य चीज़ खाना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है दक्षिण पूर्व।
और अब वक्त है आज की टिप ऑफ द डे का। आज मां ब्रह्मचारिणी को पुष्प अर्पित करके अपने दिन की शुरुआत करें। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें www.indiatv.in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।